Hello Friends, My name is Shabir Hussain and you are watching PhysioTalk दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं treadmill test के बारे में और साथ ही हम जाने में stress ECG क्या होता है तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को दोस्तो treadmill test या जिसे हम stress ECG भी कहते हैं इस test को किया क्यों जाता है जब कभी भी आप exercise करते हैं तो यह रेखने के लिए कि exercise का आपके दिल पर क्या आसर हो रहा है इसलिए हम treadmill test करते हैं Treadment test से फायदा क्या है हम treadmill test करते क्यों है वेसी कली कि जब कभी भी आप प्री नॉर्मल लाइफ में, आपकी उम्र के अनुसार, कभी भी जब आप exercise करते हैं, या सीडिया चटते हैं, या tension लेते हैं, तो उस वक्त अगर आपकी heart की नसों में, दिल की नसों में blockage है, तो आपको heart attack आ सकता है, तो इसलिए वही same situation hospital में पैदा की ज जाती है, और अगर उस ECG में fluctuations आते हैं ज्यादा, तो यह suspect किया जाता है कि आपके दिल के अंदर कोई abnormality है, या आपके दिलों की नसों में कोई blockage है, तो इसलिए treadmill test किया जाता है, हमने पहले हमारी वीडियो में बताया था कि ECG क्या होता है, अगर आपने वो वीडियो नही ले लेते हैं, मगर stress ECG में क्या होता है, stress ECG में आपको एक treadmill पर दोडाया जाता है, एक particular speed के अंदर और उस दोरान जब आप physical activity कर रहे होते हैं, जब आपको exertion दिया जाता है, तब आपके heart की धड़कन, blood pressure और ECG not की जाती है, अगर आपकी ECG के अंदर, ST segment के अंदर depression आता है तो उस समय, treadmill test को हम positive मानते हैं, और इस से होता क्या है, आपको early, आपकी, जो भी heart में problems हैं, उनको early detect किया जा सकता है, और सही समय पर उसका इलाज शुरू किया जा सकता है, तो treadmill test के फाइदा ये हैं, कि अगर आपके heart के दिलों की नसों के अंदर कोई blockage है, तो उसका हम पत test के माधियम से पता लगा सकते हैं, और physiotherapy में एक बहुत बड़ा role इस treadmill test का है, आप patient का safe exercise program design कर सकते हैं, इस test के जरीए से, तो treadmill test क्यों जरूर है, इसके बारे में आज हमने बात करी है, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो please like, share and subscribe करना ना भूलें, thank you for watching Physiotalk.